स्वागत है दोस्तों आपका एक नए वीडियो में दोस्तों यह जो आप एक वेट मसीन देख रहे हैं काफी पुरानी यह वेट मसीन है ACS series करके इसका नाम है इसमें क्या है कि ना तो यह AC से उन हो रही और ना ही यह बैटी से यानि कि यह समय बिल्कुल डेड है सबसे पहले क्या करेंगे सबसे पहले जो इसका यह जो वायर आया हुआ है इसका इसको चेक कर लेंगे इससे हमारा ये wire भी चेक हो जाएगा और हमारा transformer भी तो ही resistance हमने देखा तो resistance हमें दिखाई दे रहा है यह आप देख रहे हैं तो यानि कि हमारा power code ठीक है और हमारा transformer भी ठीक है अब इसको हम खोल लेंगे दो screw आप देख रहे हैं उससे उपर इनको हम खोल लेंगे और खोल लेने के बाद फिर देखें अंदर इसमें हमें क्या दिखाई देता है step by step जो भी मैंने अब तक आपको tips दिये हैं उनके according ही चलेंगे तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ यह कुछ इस तरीके से है अगर आपके सामने weight machine यह आई होगी तो आप समझ जाएंगे कि जो पुरानी weight machine होती थी उनमें किस तरीके का रहता था तो इसमें क्या करेंगे जैसे मैं बताता हूँ कि switch को भी sort करके देख सकते हैं और जो इसमें एक fuse लगा है हाला कि इसकी कोई विशेज जुरूत नहीं है क्योंकि हमने resistance चेक कर लिया लेकिन फिर मैं इसमें चेक करके देख ले रहा हूँ इसकी कोई वास्तव में जुरूत नहीं थी तेकिन मैं कर ले रहा हूँ इसमें जो main problem है वो जो मैंने अभी तक आपको बताई है उससे समन्दित ही है तो इसमें क्या है कि जो हमारी बैटे लगी हुई है वो आप देख सकते हैं 2017 की है सायदी मैं आपको दिखा देता हूँ 2017 October 2017 की ये बैटरी है तो कई बार क्या होता है बैटे हमारी जादर ड्रेन अगर चली जाए तो वो card कुछ इस तरीक से कर देती है कि वो mains पर यानिके AC पर भी ना चले तो अब हम क्या गरेंगे इसमें ये वाली बैटे लगा देंगे यू पलस ये थोड़ा strong बैटरी मानी जाती है तो जैसे ही हमने ये connect करी तो ये हमें कुछ own होता दिखाई दिया है और ये इसकी self testing वैती है कुछ इस तरीक से आएगा लेकिन finally जब हम इसको बंद करके देखेंगे तो ये हमें सही दिखाई देगा जैसे off करके own करेंगे तो हमें ये weight सही दिखाई देगा तो मैं अभी आपको ये दिखा देता हूं अभी हमने बंद किया है और जैसे ही हम इस पर press करेंगे तो ये हमें weight ये आपके दिखाई दे रहा है तो दोस्तो real जो इसमें fault था वो battery का drain हो जाना था तो उमीद करता हूं आपको वीडियो अच्छे लगे होगी तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद